बलरामपुर जिले के तराई क्षेत्र से निकलने वाली राप्ती मुख्य नहर में पानी नहीं होने से क्षेत्र में गांव पिपरी, कटुआ, कटुई, इमलिया, लालपुर, मटेरिया, सकरी, सिरहिया, उदयपुर, गनवरिया, लक्ष्मणपुर, पांडेपुरवा, अमवा, टिटहरिया, मोतीपुर, टेढ़ी प्रास, लछुआपुर, भूजेहरा, पूरनपुर, गनवरिया आदि सैकड़ों गांवों के किसानों के गन्ने का फसल पानी के अभाव में सूख रही है। किसानों ने बताया कि बारिश में बाढ़ से धान की फसल बर्बाद हुई, उसके बाद बारिश नहीं होने से रबी फसल, गेहूं, मसूर आदि फसलें बर्बाद हो गई। अब मात्र बची गन्ने की फसल वो भी पानी के अभाव से सूख रही है। फसल की सिंचाई के लिए वर्तमान में गर्मी अधिक पड़ने लगी है। क्षेत्र के किसानों को नहर के पानी की आवश्यकता है। स्थिति यह है कि क्षेत्र की सभी नहरें सूखी हुई हैं, उनमें अब तक पानी नहीं आया है। इस कारण इलाके के हजारों किसान परेशान हैं। सिंचाई नहीं होने से किसान को गन्ने की फसल के सूख जाने का डर सता रहा है। इस संबंध में किसानों ने सिंचाई विभाग के अधिकारियों से कई बार शिकायत की है, लेकिन उसके बाद भी स्थिति जस की तस बनी हुई है। इस क्षेत्र में गिरगिटही बांध एवं राप्ती मुख्य नहर से बनी पानी सप्लाई किया जाता है। ये पानी क्षेत्र के गांवों तक पहुंचता है, जिससे लगभग 100 गांवों के पानी को लाभ मिलता है। लेकिन नहर में पानी न आने के कारण किसान गन्ने की फसल की सिंचाई नहीं कर पा रहे हैं। स्थिति ये है कि सिंचाई नहीं होने से खेतों में नमी खत्म हो चुकी है, जिससे खेतों में दरारें आने लगी हैं और जिम्मेदारों ने इस ओर ध्यान नहीं दिया।
नहर के सहारे हम लोग गन्ना बोए थे।
हम्म
सरजू मतलब राप्ती मुख्य नहर से इसके सहारे अब गन्ना जो बोए हैं वो सूख अभी जाम ही नहीं रहा है, पानी उसको मिल ही नहीं रहा है और पेड़ है वो सूख रहा है पानी की वजह से।
हम्म
तो पानी जब तक खुलेगा नहीं सिंचाई हो नहीं पा रहा है।
कौन सा नहर है?
राप्ती मुख्य नहर।
राप्ती मुख्य नहर। तो संबंधित अधिकारियों को किसी को अवगत करवाया गया है?
हाँ। अवगत कराया गया लेकिन सब सुनवाई नहीं हो रहा है।
क्या क्या बता रहे हैं?
सुन सुन रहे लेकिन मौके पर कोई लाभ नहीं मिल रहा है।
अच्छा अच्छा।
हाँ।
कौन से गाँव मामला है?
लक्ष्मणपुर।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर।